ओके ओके नमस्कार, आप सभी लोगों का Prisha IAS online offline class में स्वागत है। आप जैसा अगर आप लोग फॉलो कर रहे होंगे तो ncert बैच काफ़ी जोरों शोरों से चल रहा है और इसके मैक्सिमम कोर्सेज आपको ऐप पे भी मिल रही है। कुछ एक्सक्लूसिव लेक्चर्स आपको ऐप पे भी डिलीवर्ड की जा रही हैं समय समय पे, तो आपको ऐप भी हमारा डाउनलोड कर लेना होगा ताकि आप जो हमारी इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं वो आप तुरंत ऐप से ले सके। वहाँ पे नोटिफिकेशंस आते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के वीडियोस होते हैं, कुछ ऐसी टॉपिक डायनेमिक और स्टैटिक का टॉपिक का वीडियो जो है वो ऐप पे आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। तो बेहतरीन टू द पॉइंट कम समय में एक मिनट के अंदर आप अपना कैसे करंट अफेयर या कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक रिवाइज कर सकते हैं, छोटे-छोटे वीडियोस के लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल और ऐप को दोनों को ही डाउनलोड और सब्सक्राइब करना होगा। साथ ही साथ आपको अगर उच्चतम क्वालिटी के नोट्स भी अगर जो हमारे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे हैं उसका भी लाभ उठाना है तो आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। बहुत सारे free courses and paid courses दोनों ही चल रहे हैं Prisha IAS के ऐप पे, जो कि प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे पीछे पोस्टर आप देख के समझ ही गए होंगे कि आज का जो टॉपिक है वो ncert बैच ओरिएंटेड है, यानी हमने जैसा आपसे वादा किया था कि ncert से ही होगा और ncert से ही हम लोग अपनी सफलता की सीढ़ियों को चढ़ेंगे। ncert में काफ़ी टॉपिक्स हमने स्टार्ट कर चुका है, कर चुके हैं। हमने जनरल साइंस में हमने बायो कवर कर लिया है कुछ चैप्टर्स, और जैसा कि अगर आपको bpsc पेपर अगर आप देखे होंगे, जो भी हमारे बच्चे सुन रहे हैं जिन्होंने अभी 12 तारीख को bpsc का पेपर दे के आए होंगे, उनको ये महसूस हो रहा होगा कि जो सर पढ़ा रहे थे, ANUJ SIR जो भी क्लास में डिस्कस कर रहे थे, हूबहू वही क्वेश्चन आ गया, वैसा ही क्वेश्चन आ गया। चाहे वो मेटल या नॉन मेटल से क्वेश्चन हो, चाहे वो कार्बन से क्वेश्चन हो, चाहे वो एसिड बेस एंड सॉल्ट से क्वेश्चन हो, सब कुछ वैसा का वैसा ही आया है। आपको बता दें पिछले 6 से 7 सालों में जो हमने UPSC डोमेन में जिन बच्चों को मैंने ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट और जनरल साइंस जो मैंने पढ़ाया है, और साइंस एंड टेक की बात करता हूं मैं, टू द पॉइंट ही पढ़ाया है। डिफरेंट डिफरेंट रिसोर्सेज को मैंने फिल्टर करके एक बेहतरीन रिसोर्स बना के बच्चों का समय कैसे बच सके, एस्पिरेंट का टाइम कैसे बच सके, उस पर हमने काम किया है। कम समय में मैक्सिमम आउटपुट देने का काम किया है। आप 10 किताब ना पढ़ें, आपका समय ना लगे, आप ज्योग्राफी पे 10 किताब आप पढ़ेंगे आपका समय लगेगा, तो उन 10 किताबों को पढ़कर उसकी बेहतरीन नोट्स हम लोगों ने बनवाया है आपके लिए, जिसको ऐप पे अपलोड कराना स्टार्ट कर दिया गया है।
तो एनसीईआरटी आप देखेंगे एनसीईआरटी बैच है, INDIAN Geography चल रहा है और INDIAN Geography की अगर हम बात करें तो अभी तक जो हमने INDIAN Geography में आज अभी तक जो कवर किया है, जो बच्चे नए हैं उनके लिए INDIAN Geography की बात करें तो अभी तक हमने INDIAN Geography में पहला जो टॉपिक कवर किया था वो इंडिया एंड नेबरहुड कवर किया है। इंडिया एंड नेबरहुड, पड़ोसी मुल्क, उनसे हमारी बाउंड्री, उनसे हमारा डिस्प्यूट, ये हमने कवर किया। पड़ोसी मुल्क और उनसे हमारी कितनी लैंड बाउंड्रीज हैं, वाटर बाउंड्रीज है, क्या-क्या डिस्प्यूट है, वो हमने कवर किया था। सेकंड में हमने भारत में बहने वाली प्रमुख नदियां, रिवर, रिवर सिस्टम यानी कि ड्रेनेज पैटर्न के बारे में हमने चर्चा की थी, जो कि बहुत ही बेहतरीन लेक्चर था और उसका बहुत ज़्यादा जो है हमें फीडबैक मिला। और हम ये भी उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसी तरह से हमारे सारे लेक्चर्स को देखेंगे और शेयर करेंगे। तीसरा हमने सॉइल पढ़ाया था और सॉइल के साथ साथ उनमें वहाँ एग्रीकल्चर वाला पार्ट जो है, क्रॉप वाला पार्ट है, वो भी हमने वहीं पे कवर कर दिया। सॉइल की सारा mechanism, soil formation, types of soil that is found in India, ये सारी वीडियोस अपलोडेड है हमारे चैनल पे भी अपलोडेड है और अगर चैनल पे आपको नहीं मिलती है तो आपको ऐप पे जाना पड़ेगा, ऐप के फ्री सेक्शन में अपलोडेड है अगर आपको चैनल पे नहीं मिलता है तो। अब ऐप का फ़ायदा ये है सर आप लोग को, देखिए यहाँ पे हम भाई हमारा सिस्टम प्लेलिस्ट हम लोग नहीं बना रहे, उसकी वजह है कि हम चाहते हैं कि ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो ऐप पे भी मूव करें। ऐप पे सब कुछ सिस्टमेटिक वे में है, आप जाएंगे ज्योग्राफी सेक्शन खोलेंगे, ज्योग्राफी में INDIAN Geography खोलेंगे, वहाँ पे आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे। कुछ फ्री लेक्चर्स हैं, आप ओपन करिए उनको, फ्री लेक्चर्स को देखिए। कुछ पेड है, बट पेड तभी आप लीजिए जब आप संतुष्ट हो जाइए हमारे क्वालिटी और कंटेंट से, तब आप पेड लेक्चर ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फोर्थ टॉपिक जो हम कराने जा रहे हैं वो बहुत बड़ा चंक है, वो है physiography of India. Physiography of India ये सबसे बड़ा टॉपिक है, इसमें सबसे ज्यादा आपको इसमें कह सकते हैं फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया बोलेंगे तो ज्यादा सरल भाषा में अगर मैं बोलूं तो फिजिकल डिवीजन, फिजिकल डिवीजन बात करें फिजिकल डिवीजन में, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए बन जाता है क्योंकि बहुत ज्यादा कंटेंट है और ये बहुत लोडेड लेक्चर भी हो जाता है। तो इसमें क्या-क्या पढ़ना है हमें, फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, हमें अपने भारत के बारे में जानना है, पूरा लैंड के बारे में जानना है, माउंटेन के बारे में जानना है, तो क्या-क्या पढ़ना है। तो इसमें हम लोग फिजिकल डिवीजन में फिजिकल डिवीजन इसमें हम लोग पढ़ेंगे माउंटेन्स के बारे में पढ़ेंगे, प्लेट्यूज के बारे में पढ़ेंगे, डेजर्ट के बारे में पढ़ेंगे, प्लेन के बारे में पढ़ेंगे, घाट के बारे में पढ़ेंगे और आइलैंड के बारे में। तो पूरे भारत को हम लोग छह हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। अब माउंटेन में भी हम लोग अलग-अलग माउंटेन पढ़ेंगे। हम लोग हिमालयन माउंटेन पढ़ेंगे। हिमालयन माउंटेन में हम लोग पढ़ेंगे greater Himalaya mountain, middle Himalaya mountain, Shivalik mountain, फिर कुछ साउथ इंडियन का माउंटेन पढ़ेंगे हम लोग, साउथ इंडियन माउंटेन। फिर हम लोग कुछ नॉर्थ ईस्ट माउंटेन पढ़ेंगे, पेनिनसुला माउंटेन के बारे में पढ़ेंगे जिसमें आपका कुछ रेंज है, जैसे कि अरावली रेंज हो गया, विंध्या रेंज हो गया, सतपुरा रेंज हो गया, इनके बारे में पढ़ेंगे। ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट में कुछ माउंटेन्स हैं, कुछ पीक्स हैं, उनको पढ़ेंगे, जैसे अन्नामुडी, उनके बारे में पढ़ेंगे। नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे हिल्स हैं, पीक हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे हम लोग। तो माउंटेन एक बड़ा चंक है, इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे और डिटेल वीडियो माउंटेन पे आएगी जिसके बारे में पढ़ेंगे। प्लेट्यू पढ़ेंगे, डेजर्ट पढ़ेंगे और इसके रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनते चलेंगे वो भी हम पढ़ेंगे। पढ़ते समय क्या-क्या रिसोर्सेज फॉलो करेंगे, हमने आपको पहले बताया था कि कैसे मैप करना है आपको। एनसीईआरटी को मैप करने की भी अपनी एक कला होती है, एक ट्रिक होती है कि हम एनसीईआरटी किस तरह से मैप करते हैं। तो रिसोर्स की बात करें, रिसोर्स देखिए बहुत सारा है, आपके ऊपर है आप कौन-कौन सा रिसोर्स फॉलो कर सकते हैं। हम जो यहाँ पे फॉलो करने वाले हैं, क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी फॉलो करेंगे, उसमें एक चैप्टर है चैप्टर नंबर टू, और उसी को मैप करेंगे हम लोग क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी, मतलब दोनों ही चैप्टर को एक साथ ही पढ़ेंगे ताकि हमें दो, एक तो दो एनसीईआरटी भी कवर होगी और हमारा टॉपिक भी मैप हो जाएगा, क्योंकि मैपिंग इज इंपॉर्टेंट।
साथ ही साथ जब ये सब कुछ पढ़ रहे होंगे, इससे रिलेटेड जितने भी आपके एमसीक्यूज आ चुके हैं, जितने भी सवाल आ चुके हैं, चाहे वो UPSC का हो, चाहे यूपीपीसीएस का हो, चाहे bpsc का हो, चाहे एमपीपीसीएस का हो, चाहे राजस्थान पीसीएस का हो, वो सारे क्वेश्चन को हम लोग टॉपिक वाइज लगाएंगे भी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप सबसे पहला टॉपिक डालेंगे आप लोग हिमालयन माउंटेन। पहला जो टॉपिक डालेंगे वो आप डालेंगे Himalayan Himalayan mountain. Himalayan mountain को भारत का हाईएस्ट और यंगेस्ट माउंटेन भी कहा जाता है। यहीं से एक सवाल आया था कि हिमालयन माउंटेन को और किस नाम से जाना जाता है, तो हिमालयन माउंटेन को हिमाद्री नाम से भी जाना जाता है। ये भारत का यंगेस्ट और हाईएस्ट माउंटेन है, हाईएस्ट और यंगेस्ट माउंटेन है। बात करें ये माउंटेन का निर्माण या जो जिस तरह का इसका नेचर है, हम कहते हैं इसको फोल्ड माउंटेन कहते हैं। अब जिन बच्चों ने मेरी वर्ल्ड ज्योग्राफी या फिजिकल ज्योग्राफी की वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पढ़ाई थी, अगर प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी नहीं पढ़ी तो कोई दिक्कत नहीं, मैं यहाँ पढ़ा देता हूं। वैसे प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में जब इंडियन प्लेट, ये मान लीजिए इंडियन प्लेट है, यहाँ पर टेथिस सी है, और मान लेते हैं ये जो है हमारा यूरेशियन प्लेट है, ये हमारा यूरेशियन प्लेट, ये हम मान लेते हैं हमारा इंडियन प्लेट है, इंडियन प्लेट, और ये हमारा यूरेशियन प्लेट। तो इंडोजेनिक फोर्स के वजह से जो भी अंदर फोर्सेस लगती है, मैग्मा लावा, जो अब सारा मैंने बताया कि कैसे फ्लोट ये प्लेटें जो है मूव करती रहती हैं एस्थेनोस्फीयर पे, ये आपस में अप्रोच कर रही हो रही होती है। और समय के साथ जब ये करीब जा रही होती हैं, धीरे धीरे जो टेथिस सी है, टेथिस सी है, इसमें इनका मलबा यानी सेडिमेंट गिरना स्टार्ट हो जाता है।
समय बीतता जाता है और समय के साथ क्या होता है, ये सेडिमेंट सारे गिर जाते हैं और कुछ इस तरह का पैटर्न जनरेट होता है। अगेन ये नेचुरल फेनोमेना है, या ये हमारा, हमारे हाथों में नहीं है, ये ये नेचुरल फेनोमेना है। ये आपकी हो गई इंडियन प्लेट, ये आपकी हो गई यूरेशियन प्लेट, दोनों अप्रोच कर रही हैं। और इन यहाँ पे जो टेथिस सी है उसमें मलबा गिरने के वजह से और आपस में सिकुड़ने की वजह से इस तरह से आपका फोल्ड माउंटेन का निर्माण होता है। जो हिमालय है वो हिमालय का जो निर्माण है वो इसी तरह से फोल्ड माउंटेन के या फोल्ड माउंटेन बना होता है। ठीक है, बात करें अगर हिमालय की भी, एक रफ डायग्राम मैं आपको बनाता हूं। तो ये जो ऊपर इस तरह से जो जा रही होती है लाइन, एकदम कॉन्टिन्यूअस लाइन जो जा रही है, जो कि भारत के, भारत में जम्मू कश्मीर के यहाँ पे नंगा पर्वत है, यहाँ से ओरिजिनेट होती है और इंडस नदी के वजह से यहाँ पे गॉर्ज क्रिएट होता है, इंडस गॉर्ज, इंडस गॉर्ज। और यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी जो आती है, ठीक है, यहाँ पे जो है नामचा बारवा, नामचा बारवा, ये एक माउंटेन है, यहाँ पे गॉर्ज क्रिएट होती है, दिहांग गॉर्ज, दिहांग गॉर्ज। तो दिहांग गॉर्ज किस नदी के वजह से होती है? तो वो ब्रह्मपुत्र नदी के वजह से होती है। और ये ड्रेनेज मैंने आपको इसमें पढ़ाया है। अगर हम हिमालयन ग्रेटर, ये जो, ये जो बेल्ट है ये आपका है ग्रेटर हिमालय, ग्रेटर हिमालय की हाइट ज्यादा होती है और जितनी भी पेरेनियल रिवर है वो सभी के सभी हिमालयन रिवर के ग्लेशियर के पिघलने से होती है। तो होता क्या है कि ये जो आपका हिमालयन रिवर है, यहां से आपकी रिवर ओरिजिनेट होकर चलती है नीचे की तरफ और फिर माउंटेन को कट करती है बीच में से, माउंटेन को कट करती है। और ये जो माउंटेन को कट करती है इससे आपका बन जाता है मिडिल हिमालयास, मिडिल हिमालयास देखिए उनको, है ना, देख लीजिए, देख लीजिए, बताइए उनको क्या काम है। और इस रिवर जब आपस में आगे बहती है तो सेडिमेंट्स आगे लेके जाती है, और ये जो सेडिमेंट ले जाती है आगे, इसमें जो माउंटेन का आविष्कार होता है ये आपका होता है आपका शिवालिक का। इनके बीच में फॉल्ट होती है। अब कौन-कौन से famous peak in greater Himalayas में है, इसके बारे में हम थोड़ी चर्चा करेंगे। जैसे कि माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, माउंट एवरेस्ट ये विश्व की सबसे ऊंची माउंटेन है, ठीक है। भारत में यहां पे है के टू, गॉडविन ऑस्टिन कहते हैं इसको, के टू, और ये है नामचा बरवा। करते भी आइए, इधर आ जाइए, आप नहीं, आप प्रिंस, प्रिंस इधर आइए, कोई दिक्कत ठीक है। तो अभी टेक्निकल की वजह से दो मिनट के लिए रोक रहे हैं हम लोग, अभी फिर हम आएंगे, तब तक आप बने रहिएगा, ठीक है। अभी ये डिटेल वीडियो जाएगा, कहीं जाना नहीं है, just give me two minute, some have, we have some important work, तो स्टे ट्यून, इसको रोक।